अस्सलाम वालेकुम जी and welcome to the LawWits. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अपनी कुछ चंद वीडियोस में हम जो है law of war and armed conflict जो को जो है डिस्कस करते आ रहे हैं। इनमें हमने जो है पहले तो ये देखा था कि वॉर क्या होती है, वॉर और Armed Conflict के अंदर मतलब फ़र्क क्या है। उसके बाद जो है हमने वॉर एंड किस तरीके से होती है ये देखने के बाद हमने जो है वॉर के अंदर ही डिफरेंट रिजाइम्स को डिस्कस किया, जब जिसमें हमने अपनी बिल्कुल प्रीवियस वीडियो में ब्लॉकेड के कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया था। आज की हम इस वीडियो में हम जो है देखें कि Contraband क्या है। Contraband को डिस्कस करते हुए हम देखें Contraband से मुराद क्या है, इसकी एमिनेंट जूरिस की कुछ डेफिनेशंस हम लेंगे और उसके बाद देखें कि अगर जो है एक स्टेट के जो डॉक्ट्राइन ऑफ Contraband होता है उसकी ब्रीच करती है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या राइज हो सकते हैं, और हम ये देखेंगे कि Contraband जो गुड्स होती हैं हमारे पास उनकी काइंड्स कौन कौन सी हैं हमारे पास। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं Contraband से मुराद क्या है। Contraband का मतलब यह है कि trade of those things which are prohibited in times of war, कि ऐसी अशिया की तिजारत करना जो कि जंग के दौरान या जंग की सिचुएशन में या Armed Conflict की सिचुएशन में जिनकी तिजारत करना मना है। तो डॉक्ट्राइन ऑफ Contraband क्या है, एक किस्म की वहाँ पर प्रोहिबिशन लगाता है कि ऐसी अशिया की तिजारत बेलिजरेंट्स के साथ नहीं की जाएगी जो कि law of war या लॉ ऑफ Armed Conflict के ज़रिए जिनको जो है प्रोहिबिट किया गया। अब दरअसल क्या होता है कि जब भी जो है जंग स्टार्ट होती है तो जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ होती हैं वो एक टाइम के लिए जब तक जंग चल रही होती है तब तक जो है सस्पेंड हो जाती हैं। लेकिन यहाँ पर हमारे पास डिफरेंट एक्टर्स काम कर रहे होते हैं, दो या दो से ज़्यादा तो वो स्टेट्स होती हैं जो कि जंग में इन्वॉल्व होती हैं जिनको हम बेलिजरेंट्स कहते हैं। उसके अलावा वो दूसरी स्टेट्स भी होती हैं जिन्होंने अपनी न्यूट्रलिटी डिक्लेयर की होती है। कुछ स्टेट्स ऐसी होती हैं जिन्होंने अपनी न्यूट्रलिटी नहीं भी डिक्लेयर की होती लेकिन वो जंग से साइड पर होती हैं। तो अब क्या होता है कि जब जंग स्टार्ट हो जाती है तो जो बेलिजरेंट्स स्टेट्स हैं दोनों या बेलिजरेंट्स एक्टर्स हैं उनके दरमियान तो कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं वो सस्पेंड हो चुकी हैं, लेकिन जो न्यूट्रल स्टेट्स हैं जिन्होंने अपनी न्यूट्रलिटी को डिक्लेयर किया हुआ है या जो दूसरी स्टेट्स हैं वो उनकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं, कमर्शियल एक्टिविटीज़, तिजारत उनकी जो होती है वो वहाँ पर सस्पेंड नहीं होती। तो क्या है यहाँ पर, जैसा कि हमने न्यूट्रलिटी के डॉक्ट्राइन के अंदर भी ये पढ़ा था कि कुछ ड्यूटीज़ होती हैं बेलिजरेंट्स की, कुछ राइट्स होते हैं न्यूट्रल्स के, कि उन्होंने जो है एक्यूजेंस वहाँ पर देनी होती है कि अगर जो है न्यूट्रल स्टेट के जो नेशनल्स हैं वो तिजारत कर रहे हैं बेलिजरेंट्स के साथ तो उनको जो है उस चीज़ की इजाज़त जो है बेलिजरेंट स्टेट जो है दूसरी एनिमी स्टेट है जो कि जंग में इन्वॉल्व है उसकी इजाज़त देगी। तो यहाँ पर सेम बात जो है इस डॉक्ट्राइन के अंदर की जाती है कि वैसे तो जो है ये कमर्शियल एक्टिविटी जो है सस्पेंड हो जाती हैं, लेकिन अगर एक कमर्शियल स्टेट का जो बंदा है वो एक बेलिजरेंट के नेशनल के साथ जो है तिजारत कर रहा है तो उसे उस चीज़ की इजाज़त दी जाएगी as far as law of armed conflict या लॉ ऑफ जो वॉर है वो उन गुड्स की ट्रेड को प्रोहिबिट ना करे। अगर जो है गुड्स जो है इस नेचर की हैं कि उनकी ट्रेड जो है प्रोहिबिटेड है by the law of armed conflict, तो ऐसी सूरत में क्या होगा, उन गुड्स को Contraband का नाम दिया जाएगा और यहाँ पर डॉक्ट्राइन ऑफ Contraband की वायलेशन करार दी जाएगी। मिस्टर ओपेनहेम के मुताबिक हम देखते हैं कि डॉक्ट्राइन ऑफ Contraband से क्या मुराद है। मिस्टर ओपेनहेम कहते हैं contraband is the destination of such goods, कि ये ऐसी गुड्स की तिजारत है, ऐसी गुड्स को किसी दूसरी जगह पर डिस्टाइन करना होता है Contraband से मुराद।
As are forbidden by either belligerent to be carried to the enemy, जो कि दोनों में से दो या दो से ज़्यादा जितनी बेलिजेंट्स हैं उनमें से किसी ने भी जो है मना किया है उन गुड्स का, उन अशिया का कैरी करना टुवर्ड्स द एनिमी, उनके दुश्मन की तरफ, ऑन द ग्राउंड दैट, इस ग्राउंड के ऊपर that they enable him to carry on the war with greater vigour, कि उन अशिया की तिजारत जो है उनके एनिमी को जंग और ज़्यादा शिद्दत से करने की सलाहियत देगी। तो मिस्टर ओपन के मुताबिक जो है Contraband से मुराद ऐसी गुड्स होती हैं जो कि फॉरबिड की जाती हैं किसी भी बेलिजेरेंट की तरफ से ऑन द ग्राउंड, इस ग्राउंड के ऊपर कि वो जो अशिया है उनकी तिजारत से जो है उनका जो एनिमी होगा वो जंग और अच्छे तरीके से और सलाहियत के साथ जो है लड़ने के काबिल होगा। अब हम ये देखते हैं कि जो गुड्स हैं हमारे पास उनकी काइंड्स हमारे पास कौन कौन सी होती है। बेसिकली हम इनकी तीन क्लासिफिकेशन करते हैं। सबसे पहले वो वाली गुड्स होती हैं जिनको हम absolute Contraband कहते हैं। सेकेंडली वो वाली गुड्स होती हैं जिनको हम relative Contraband कहते हैं। थर्ड वो वाली गुड्स होती हैं जो कि free articles होते हैं जिनके ऊपर प्रोहिबिशन नहीं लगाई जा सकती। absolute Contraband जो है वो वाले आर्टिकल्स होते हैं, वो वाली गुड्स होती हैं जो जिनका कैरेक्टर जो है मिलिट्री नेचर का होता है, जैसे आर्म्स हो गया, एमुनेशन हो गया, या फिर ऐसी मशीनरी या ऐसा रॉ मटेरियल जिसकी मदद से जो है आर्म्स एंड एमुनेशन या कोई भी जंगी जो सामान है वो बनाया जा सके। ठीक है, ऐसी गुड्स जो हैं वो बिल्कुल एब्सोल्युटली Contraband डिक्लेयर की गई हैं, इनको ऐसे क्लासीफाई किया जाता है। और अगर ये ये इन किस्म की जो गुड्स हैं absolute Contraband, इनको एनिमी डेस्टिनेशन की तरफ ले जाया जा रहा है, वो भले एक न्यूट्रल स्टेट लेके जा रही है या कोई दूसरी स्टेट लेके जा रही है जो कि भले जंग में इन्वॉल्व है या नहीं है, तो जो बेलिजेंट स्टेट जिसने वो प्रोहिबिशन लगाई थी उनके पास ये राइट होगा कि वो उस Contraband को सीज़ कर सकते हैं। सेकंड हमारे पास होता है, यहाँ पर क्लासिफिकेशन है relative Contraband की। relative Contraband से मुराद ये है कि वहाँ पर डुअल नेचर आ जाती है। आर्टिकल्स वो इस नेचर के होते हैं कि जो कि अमन की सिचुएशन के दौरान भी आपके काम आ सकते हैं और आपके वॉर टाइम के सिचुएशन के दौरान भी आपके काम आ सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कैसे फूड स्टफ़ हो गया, खाने पीने का सामान हो गया, पहनने का कोई सामान हो गया, फ्यूल ईंधन वगैरह हो गया। अब इन चीज़ों से क्या होता है कि एक तो ये जो पीस की सिचुएशन होती है वहाँ पर भी काम आती हैं और ये वॉर की सिचुएशन में भी काम आ सकती हैं। फॉर एग्जांपल फ्यूल जो है वो एनिमी स्टेट के जो जो आर्म फोर्सेस हैं वो अपनी गाड़ियों वगैरह के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बाद क्लॉथिंग, फूड स्टफ़ जो है वो अपनी गुजर बसर के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन आर्टिकल्स को जो है क्लासीफाई किया जाता है एज अ relative Contraband. तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, यहाँ पर ये देखा जाता है कि अगर तो जो है वहाँ पर इंटेंशन ये थी कि इनको जो है वॉर में किसी तरीके से कंट्रीब्यूट करने के लिए वहाँ पर डेस्टाइन किया जा रहा है तो इनको जो है सीज़ किया जा सकता है, अदरवाइज जो इनको सीज़ नहीं किया जा सकता। free article तीसरी हमारे पास क्लासिफिकेशन होती है। free articles वो होते हैं जिनके ऊपर कोई प्रोहिबिशन नहीं लगा जा सकती, जैसे आ, इनको ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर अलाउ किया जाता है, जैसे कि मेडिसिन होगी आपकी और जो बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं ज़िंदा रहने के लिए, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर इन चीज़ों को अलाउ किया जाता है। इनको ना ही सीज़ किया जा सकता है और ना ही इनको जो है Contraband कहा जा सकता है, इसलिए इनको तीसरी कैटेगरी free articles के अंदर रखा गया। तो ये तीन हमारे पास काइंड्स होती हैं, क्लासिफिकेशन है हमारे पास Contraband की। अब हम ये देखते हैं कि अगर जो है डॉक्ट्राइन ऑफ Contraband की वायलेशन होती है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेज क्या हमारे पास अराइज हो सकते हैं।
अब फॉर एग्जांपल के वॉर की सिचुएशन स्टार्ट होगी, बेलिजेंट ने ये भी डिक्लेयर कर दिया कि ये ये वाली गुड्स जो हैं वो प्रोहिबिटेड है, इनकी तिजारत जो है बेलिजेंट्स के साथ नहीं की जाएगी, लेकिन उसकी कंट्रावेंशन करते हुए अगर कोई न्यूट्रल स्टेट या कोई दूसरी स्टेट जो है वो ऐसी गुड्स की, Contraband गुड्स की तिजारत करती है जो कि प्रोहिबिटेड होती हैं इन टाइम्स ऑफ वॉर, ठीक है, तो ऐसी सूरत में क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे? सबसे पहले यहाँ पर फिर कॉन्सिक्वेंस ये होगा कि बेलिजेंट स्टेट के पास ये राइट होगा कि वो उस Contraband जो मटेरियल है उसको सीज़ कर सकती है। वो चाहे जो है किसी एयरक्राफ्ट पर लेकर जाया जा रहा है, चाहे वो जो है किसी आ, मतलब सॉइल टेरिटरी के ज़रिए लेकर जाया जा रहा है, ठीक है, किसी कैरिएज के ऊपर, चाहे वो जो है थ्रू शिप या वेसल लेकर जाया जा रहा है, उनको जो है बेलिजेंट्स के पास ये राइट होगा कि उनको जो है सीज़ कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ उसी सूरत में कि वो जो है बेलिजेंट टेरिटरी के अंदर हों। अगर वो जो Contraband मटेरियल था या कैरिज था या वेसल थी वो न्यूट्रल टेरिटरी के अंदर थी तो उस न्यूट्रल टेरिटरी के अंदर जो है बेलिजेंट आकर जो है उनको सीज़ नहीं कर सकता। पहली बात तो ये। दूसरा कॉन्सिक्वेंस ऐसा इसका क्या होगा कि वो वाली जो कार्गो या कोई वेसल वगैरह थी जो कि कैप्चर कर ली गई है बाय the belligerent, तो ऐसी जो कार्गो या वेसल था, जो Contraband गुड्स थी, उनको पेश किया जाएगा Prize courts के सामने। Prize courts जो हैं जो कि स्पेसिफिकली इसी पर्पज़ के लिए बनाई जाती हैं, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में भी जो है डिस्कस किया था, Prize courts वाली कोर्ट्स होती है जिनको डोमेस्टिक लॉ के अंदर, बेलिजेंट स्टेट की डोमेस्टिक लॉ के अंदर बनाया जाता है ताकि वो Contraband गुड्स या जो ब्लॉकेड है उनकी एडजुडिकेशन कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर जो Contraband में जो कार्गो या वेसल पकड़ी गई है, जो सीज़ की गई है, उसको लाया जाएगा Prize courts के सामने। प्राइस कोर्ट जो है अगर उसको गुड प्राइस डिक्लेयर कर देती हैं, वो ये डिक्लेयर कर दी कि ये वाकई में Contraband की यहाँ पर वायलेशन हुई है, तो जो है उनको जो है ये डिक्लेयर कर दिया जाए कि बेलिजेरेंट जो है उनको कन्फिस्केट कर सकते हैं उन गुड्स को या उन Contraband जो भी मटेरियल होगा वहाँ पर, ठीक है। तो ये हमारे पास कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं, इफेक्ट्स होते हैं अगर Contraband की वायलेशन होती है। I hope कि you will find this video helpful somehow. आपसे मुलाकात होगी मेरी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए कीप वॉचिंग LawWits। अल्लाह हाफिज़।